हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप सभी को पता होगा, आज 23 मार्च को IB Security Assistant का 2nd shift का एग्जाम भी समाप्त हो गया है। उम्मीद करते हैं जिनका भी 2nd shift में आज पेपर था सभी का पेपर अच्छा गया हो। 2nd shift में जो रियल क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे जीके जीएस करंट अफेयर के, वो सभी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, तो पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा। और जिन्होंने भी इस वीडियो को अभी तक लाइक शेयर नहीं किया है, मेक श्योर कि वीडियो कंटिन्यू करने से आगे पहले आप लाइक जरूर करें इस वीडियो को, एक साथ लाइक बटन दबाइए सभी के सभी। और चैनल को जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करने के बाद चैनल को बेल आइकन ऑन कर लेना IB security assistant exam analysis रोजाना देखने के लिए। फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, वर्तमान में जनजातीय मंत्री कौन है भारत के? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा अर्जुन मुंडा। अर्जुन मुंडा जी अभी वर्तमान में भारत के जनजातीय मंत्री हैं, तो अर्जुन मुंडा करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि धिमसा जो है वो किस राज्य का एक आधिकारिक लोक नृत्य है? धिमसा की बात कर लें दोस्तों तो ये आंध्र प्रदेश राज्य का आधिकारिक लोक नृत्य है, तो आंध्र प्रदेश आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था कि पंडित भीमसेन जोशी किस शास्त्रीय गायन, जो ये शास्त्रीय गायन से इनका संबंध है, ये किस घराने से संबंधित है? तो देखिए पंडित भीमसेन जोशी जो हैं ये दोस्तों किराना घराने से हैं, तो किराना घराना आपका करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन आया था, जस्टिस why we Chandrachud की नियुक्ति भारत की मुख्य न्यायाधीश के तौर पर कब की गई थी? अब यहाँ पे दोस्तों आपसे फर्स्ट शिफ्ट में पूछा था कि भारत के 48वें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन थे, और इस शिफ्ट में आपसे पूछा है कि भारत के जो 50वें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने हैं why we Chandrachud, ये कब बने थे? डेट पूछा था आपसे, तो इन्होंने शपथ ग्रहण की 9 नवंबर 2022 को, तो 9 नवंबर 2022 आपका करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन आया था कि एनीमिया किस विटामिन की कमी से होने वाला है? तो देखिए जो एनीमिया रोग होता है ना, ये आपका विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होता है। और अगर आपसे पूछ ले, अगर विटामिन नहीं पूछा होगा तो आयरन भी ऑप्शन में आ सकता है, क्योंकि आयरन की कमी से भी एनीमिया रोग होता है, ठीक है। पर आपसे विटामिन पूछा था इसलिए विटामिन बी ट्वेल्व आपका राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन आया था कि भारत का कौन सा राज्य जो है ना, राज्य की सीमा सबसे कम राज्यों के साथ जुड़ती है। अब इसमें दोस्तों दो ऐसे राज्य हैं जिनकी सीमा जो है ना केवल एक एक राज्य से ही लगती है, और वो है सिक्किम और मेघालय। भारत के सिक्किम और मेघालय दो ऐसे राज्य हैं जिनकी सीमा केवल एक एक राज्य के साथ लगती है। तो ऑप्शन में स्टूडेंट ने कहा कि सिक्किम दिया था, तो सिक्किम आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आया था बिलासपुर कहाँ पे स्थित है? अब बिलासपुर भी आपका दो जगह स्थित है, एक तो हिमाचल प्रदेश में भी है और एक छत्तीसगढ़ में भी है। पर स्टूडेंट ने कहा कि हिमाचल प्रदेश वाला आया था, तो हिमाचल प्रदेश आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि लावणी नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो देखिए जो लावणी नृत्य है ना, ये महाराष्ट्र से संबंधित है, तो महाराष्ट्र आपका करेक्ट आंसर था इस क्वेश्चन का। एक क्वेश्चन फिर, फिर से आपका सेंसस 2011 से बना कि 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम साक्षरता वाला राज्य आपसे पूछा था, तो बिहार इसका करेक्ट आंसर होगा। और आपसे फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया था कि सबसे जो है ना आपका लिंगानुपात कितना है भारत का 2011 जनगणना के अनुसार, तो वो आपका नौ सौ तिरालीस हो जाएगा। ये फर्स्ट शिफ्ट का था। और एक और आपसे फर्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चन आया था जनगणना 2011 से, जिसमें आपसे जो है ना बिहार पुरुष की साक्षरता दर पूछी गई थी, तो उसमें भी आपको मैंने बताया था। और अब आपसे 2nd shift में पूछा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम लिटरेसी रेट वो भी बिहार का ही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे बना आपसे कि कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भारतीय क्रिकेट महिला टीम को किस टीम ने हराया था। देखिए कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भारतीय महिला क्रिकेट टीम को ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम ने हराया था, तो ऑस्ट्रेलिया महिला क्रिकेट टीम आपका करेक्ट आंसर होगा। एक क्वेश्चन पूछा गया नागरिकता का अधिकार किस अनुच्छेद में है, तो ये आपका आर्टिकल 10 में है। और एक स्टूडेंट बोल रहा था कि यहाँ पे आर्टिकल 5 से 11 के बीच में कुछ दिया था, तो आप बताना दोस्तों ये जो नागरिकता वाला क्वेश्चन आया था इसमें आपको आर्टिकल 5 से 11 के बीच में कौन सा वाला आर्टिकल आपके ऑप्शन में दिया गया था। एक क्वेश्चन यहाँ पे बना है विशाखापट्टनम से कि विशाखापट्टनम की जनजाति का डांस कुछ इस टाइप से क्वेश्चन था, एग्जैक्ट सवाल ये नहीं मिला है। तो देखिए अगर ये धिमसा वाला ही पूछा गया होगा जो मैंने आपको करवाया था तो बताइएगा, जो शुरू मैंने आपको करवाया था आंध्र प्रदेश धिमसा वाला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए पूछा गया था आपसे कि वांगचू लोकगीत ये किस राज्य का है। वांगचू लोकगीत की बात कर लें तो ये अरुणाचल प्रदेश का है, तो अरुणाचल प्रदेश आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन आया कि पुलकिट झील किस राज्य के बॉर्डर पर स्थित है। जो पुलिकट झील है ना ये दोस्तों आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु राज्य के बॉर्डर पे है। वैसे मैं आपको बता दूं 96% जो पुलिकट झील का एरिया है ना वो आंध्र प्रदेश में आता है, केवल 4% इसका एरिया जो है ना वो तमिलनाडु में आता है। और ऑप्शन में आपके आंध्र प्रदेश दिया था, तो आंध्र प्रदेश के साथ आप आंसर करोगे। एक क्वेश्चन आया था अबू बकर से कि ये किस वंश से रिलेटेड है, इस टाइप से कुछ क्वेश्चन था। तो देखिए रशीदून खलीफा का पहला अबू बकर था और 632 से 634 के बीच में इसने नेतृत्व किया। अबू बकर को सच्चा कहा जाता था। उन्होंने क्षेत्र में विद्रोहों को सफलतापूर्वक रोका और खलीफा को क्षेत्र के शासक के रूप में मजबूती से स्थापित किया था। दूसरा खलीफा उमर इब्न अल खताब था, जिसने 634 से 644 तक शासन किया था। अब आप मेरे को बताना ये जो अबू बकर वाला क्वेश्चन था इसमें एग्जैक्ट क्वेश्चन क्या दिया था, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा गया महाराज, महाराजा रणजीत सिंह जी से कि महाराजा रणजीत सिंह की राजधानी कहाँ से कहाँ तक फैली थी। तो स्टूडेंट ने कहा कि लाहौर ऑप्शन में दिया था। अगर लाहौर ऑप्शन में था तो मेरे अकॉर्डिंग ये आंसर सही होना चाहिए, बाकी आप बताइएगा ऑप्शन में क्या दिया था इसमें। एक क्वेश्चन ये पूछा गया कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में बैडमिंटन में गोल्ड मेडल किसने जीता। फर्स्ट शिफ्ट में लक्ष्य सेन का पूछा था। अगर आपसे 2nd shift में भी दोस्तों पुरुष एकल का पूछा है तब तो आपका आंसर बिल्कुल सही होगा लक्ष्य सेन। अगर आपसे पूछा है महिला एकल प्रतिस्पर्धा में तब आपका आंसर होगा पीवी सिंधु। जी हाँ, पीवी सिंधु ने महिला एकल प्रतिस्पर्धा में राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए गोल्ड जीता था और पुरुष एकल प्रतिस्पर्धा में लक्ष्य सेन ने जीता था।
अगला क्वेश्चन यहाँ पे बना आपका आर्टिकल 29 और 30 से, अनुच्छेद 29 और 30 से क्वेश्चन था, एग्जैक्ट सवाल नहीं मिला है। देख लेते हैं क्या कहते हैं अनुच्छेद 29 और 30। अनुच्छेद 29 और 30 अल्पसंख्यकों को शैक्षणिक संस्थानों की स्थापना और प्रशासन के लिए कुछ सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकारों की गारंटी देते हैं। बाकी आप बताना इसमें विकल्प क्या दिया था आपको। एक क्वेश्चन यहाँ पे उड़ीसा के हाईकोर्ट से पूछा गया था, ये उस वाला जो है ना आपको एग्जैक्ट बताना होगा कमेंट में। ये कुछ सवाल जो लास्ट में लेकर आया हूँ ये स्पष्ट रूप से नहीं मिले हैं। जैसे कि एक सवाल दिया था, निर्वाचन आयोग ने दो तलवार दो ढाल किसे दिए हैं, तो मेरे अकॉर्डिंग इसका आंसर होना चाहिए जो आपको पता होगा महाराष्ट्र में जो शिवसेना के जो बागी विधायक थे तो उन्होंने क्या किया, एकनाथ शिंदे के गुट में शामिल हो गए। तो बाद में जो है ना अभी निर्वाचन आयोग ने जो है शिवसेना का जो एकनाथ शिंदे गुट था उन्हें शिवसेना का टाइटल दिया है। तो आप बताना दोस्तों इसमें विकल्प क्या दिया गया था। मेरे अकॉर्डिंग इसका आंसर होना चाहिए एकनाथ शिंदे शिवसेना गुट, ठीक है। बाकी आप बताना विकल्प में क्या दिया गया था इसमें। और वीडियो को जिन्होंने भी अभी तक लाइक नहीं किया है, वीडियो को आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन की घंटी बजाकर ही आप वीडियो को एंड कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपके साथ अगले शिफ्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।